Welcome to Agri Victory Point. आज हम मछली पालन की नई तकनीक के बारे में जानेंगे कि आखिर ये तकनीक क्या है और इसमें क्या होता है। देखिए, ये जो बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजी है, ये क्या है? New fisheries technology that are being adopted more in modern time, यानी मछली पालन की नई तकनीक है जो आधुनिक दौर में ज़्यादा अपनाई जा रही है। ठीक है, through this techniques low cost and more fish with less water can be reared. यानी इस तकनीक के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, इसमें कम लागत लगती है, पानी भी कम लगता है और उसके साथ ज़्यादा मछलियों का पालन हम कर सकते हैं। आगे देखिए, it is known as biofloc technique. तो इस जो टेक्नो टेक्निक है, टेक्नोलॉजी है, इसका नाम दिया गया है बायोफ्लॉक टेक्निक। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक टैंक बना है और यहाँ पे हम मछली पालन करते हैं। What happens in biofloc technology, यानी क्या है, ये जो टेक्नोलॉजी होती है ये कैसे काम करती है, इसमें क्या होता है। तो देखिए, fishes are raised in a tank system, यानी ये कैसा टैंक सिस्टम होता है जिसमें मछलियों को हम पाला जाता है। ठीक है, आगे देखिए, this system convert bacterial faeces and excess food into protein cells, यानी इस सिस्टम के अंदर क्या करते हैं, बैक्टीरिया के जो मल और अतिरिक्त भोजन होता है उसको प्रोटीन सेल्स में परिवर्तित करता है। ठीक है, आगे it then it is used in the food material of fish, और ये जो भोजन है, है ना, ये मछलियों के भोज्य पदार्थ में काम आता है। ठीक है, it contain biofloc, algae, bacteria, protozoa and organic matter. तो इसमें क्या होता है, बायोफ्लॉक होता है, शैवाल होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, प्रोटोजोआ और कार्बनिक पदार्थ सारे इसमें सम्मिलित रूप से पाए जाते हैं। It contain twenty five to fifty percent protein and five to fifteen percent fat, यानी इसमें पच्चीस से पचास परसेंट प्रोटीन होता है और पाँच से पंद्रह परसेंट क्या होती है, वसा पाई जाती है। इलेक्ट्रिसिटी is always required. देखो, अगर हम इस टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं, इस टेक्नोलॉजी का यूज़ अपन कर रहे हैं, तो मेन चीज़ क्या होती है कि हमेशा इसमें बिजली की आवश्यकता हमको पड़ती है। यानी अगर twenty four hour electricity is required, यानी क्या है, इसमें ट्वेंटी फोर चौबीस घंटे हमको बिजली की आवश्यकता पड़ने वाली है, है ना। Aerobic bacterial required oxygen for survival, जो एरोबिक बैक्टीरिया इसके अंदर जो पलता है, जिसके जीवित रहने के लिए हमको क्या है, हमेशा हवा की आवश्यकता पड़ती है। There can be no fish farming without electricity, यानी कुल मिला के ये है कि अगर आप इस टेक्निक का यूज़ कर रहे हो तो बिना बिजली के मछली पालन इसमें नहीं हो सकता है। मेन चीज़ ये।
नेसेसरी रिसोर्सेज, अब कुछ रिसोर्सेज की आवश्यकता हमको पड़ेगी अगर हम ये यूज़ कर रहे हैं तो। हमको क्या चाहिए, सीमेंट टैंक चाहिए, है ना। इसके बाद एक टैंक और होता है, इसको मतलब टारपुलिन टैंक बोलते हैं। एरेशन सिस्टम होता है इसके अंदर, इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबिलिटी जैसा कि हमने बताया ज़रूरी है। एरोबा एरोबायोटिक्स जो भी इस कंटेंट होते हैं वो चाहिए हमको, और फिशरी सीड्स, ये सारी चीज़ें हमको चाहिए होती हैं। जैसा कि हम देखो यहाँ पे एक सीमेंट टैंक हमको दिख रहा है, आ, किस प्रकार से सीमेंट टैंक यहाँ पे बना हुआ। उसके बाद हम बात करें, आ, ये देखिए टारपुलिन टैंक के नीचे ब्लू कलर का होता है, ये देखिए इस टाइप से बना होता है। फिशरी सीड्स, सीड्स छोटे छोटे ये सीड्स यहाँ पे देखिए डले हुए हैं, हम देख पा रहे हैं जिस तरीके से सीड्स हमारे पास अवेलेबल हम कर सकते हैं, बना भी सकते हैं और मंगा भी सकते हैं। Rearing fish in bio floc technology, जो टेक्नोलॉजी है इसमें पालन योग्य मछलियाँ कौन कौन सी है अगर हम देखो देखिए तो इसके अंदर पेंगुसियस होती है, एक टिला तिलापिया होती है, नेवटी मांगुर जिसको हम देसी मांगुर कहते हैं ये भी होती है, सिंघी होती है, कॉमन कॉर्प होती है और पापदा, ये एक जो है सारी वैरायटीज़ हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं, इसमें पालन कर सकते हैं इनका। जैसे अब यहाँ पर देखो पेंगुस जो है वाइट कलर की दिख रही है इधर, तिलापिया है यहाँ पे, ठीक है, इस टाइप से दिखती है ये है। और नेटिव मांगुर, ये नॉर्मली देसी मांगुर जिसको अपन बोलते हैं, ये भी यहाँ पे है। इसके बाद हम देखें सिंगी, सिंगी थोड़ी सी लंबी सी ब्लैक कलर की जो दिख रही है सिंगी है, और ये पापदा, ये सारी जो वैरायटी है ये क्या है कि आसानी से हम इसमें बायोफ्लॉक तकनीक में इनका हम पालन कर सकते हैं, ठीक है। अब बात ये आती है कि बायोफ्लॉक टेक्निक में फ़ायदे क्या क्या हमको होते हैं, तो सीधी सी बात है कि मॉडर्न एंड साइंटिफिक वे, यानी क्या है कि आधुनिक और वैज्ञानिक तरीका है मत्स्य पालन करने का, है ना। और जॉब अपॉर्चुनिटी इन फिशरीज, तो इसमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, है ना, मत्स्य रोजगार अच्छा है इसके अंदर अपन कर सकते हैं। Fish can only be raise in a tank without digging the pond. Digging the pond मतलब क्या है कि इसमें तालाब की आवश्यकता नहीं है, तालाब को खोदने की आवश्यकता नहीं, कुछ भी नहीं है। आपको क्या करना है, केवल एक टैंक में मछली पालन कर सकते हैं, ठीक है। आगे the best technique to earn profit, ठीक है, प्रॉफिट तो ही, मुनाफा कमाने की बेहतरीन तकनीक है। उसके बाद अपन देखते हैं fish fishes of many species can be rear, मतलब कई प्रजातियों की मछलियाँ अपन इसमें पाल सकते हैं। Low labour cost, labour cost भी इसमें बहुत कम होता है, श्रम की कम लागत होती है। फिशरीज इन कन्फाइंड स्पेस, देखिए सीमित जगह में मछली पालन अगर आपको करना है तो ये बेस्ट तकनीक है। वाटर सेविंग होगी इसमें। अब बात करते हैं इकोनॉमिक बेनिफिट की बात करें, देखिए इकोनॉमिक बेनिफिट में क्या होता है, if expensive fish is produce then it can earn profit of million of rupees. महंगी मछलियों का उत्पादन किया जाए अगर इसमें तो लाखों रुपये का मुनाफा हम कमा सकते हैं, सीधी सी बात। अगली बात ये कि If there is a ten thousand litre tank हम बनाते हैं then it cost R S thirty two thousand which is useful for five years. पाँच साल तक चलता है। अगर हम दस लीटर, दस हज़ार लीटर का टैंक बनाते हैं तो इसमें बत्तीस हज़ार रुपये का लागत लगती है जो पाँच साल तक काम आता है। तो ये एक आसानी से हम इसको कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी, बायोफ्लॉक टेक्निक क्या है, इसमें क्या-क्या होता है और किस तरीके से काम करती है, ठीक है। तो इसको हम आसानी से अपना सकते हैं, कर सकते हैं। Okay, thank you for watching.